जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अगस्त माह के तीसरे सप्ताह के बारे में, यानी 14 अगस्त से 20 अगस्त 2023 के धनु राशिफल के बारे में। धनु राशि के लोगों के लिए अगस्त माह का तीसरा सप्ताह कैसा होगा, इस सप्ताह में कौन ग्रह कहां स्थित होगा और आपकी राशि पर क्या प्रभाव डालेगा, ग्रहों के प्रभाव से आपके व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन पर क्या असर पड़ेगा, जानेंगे सभी बातों के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। दोस्तों धनु राशि के लोगों के लिए यह सप्ताह काफी शानदार साबित होगा। इस सप्ताह में तीन ग्रह अपना राशि परिवर्तन करेंगे और सूर्य 17 अगस्त को कर्क राशि से निकलकर अपनी स्वामित्व वाली सिंह राशि में प्रवेश कर जाएंगे, यानी सूर्य अपने घर में विराजमान होंगे और सूर्य सिंह राशि में बलशाली होंगे, यानी महाबलशाली। और जब कोई ग्रह मजबूत होता है, बलशाली होता है, तो वैसे ही वो प्रभाव देता है। धनुराशि के लोगों के लिए सूर्य आपकी कुंडली में नौवें भाव के स्वामी हैं और ये आपके नौवें भाव में ही गोचर कर रहे हैं। नौवां भाव धर्म, पिता, लंबी दूरी की यात्रा, तीर्थ स्थल और भाग्य का भाव है। तो ऐसे में सूर्य आपके लिए भाग्येश रहेंगे, यानी कि आपके भाग्य के स्वामी जो अपने ही भाव में गोचर कर रहे हैं। इसका मतलब भाग्य का भरपूर साथ आपको मिलेगा, आपके सितारे बुलंद होंगे, या दूसरे शब्दों में कहें तो दिन दूनी रात चौगनी आप तरक्की करेंगे। आपको इस दौरान अपने कार्य क्षेत्र में अच्छे परिणाम की प्राप्ति होगी। इस दौरान आप दूसरों को भी प्रभावित करने में सफल होंगे। लोग आपसे प्रेरित होंगे, आपकी सराहना करेंगे और समाज में आपका रुतबा बढ़ेगा, मान सम्मान बढ़ेगा। यह समय छात्रों के लिए भी बेहद अनुकूल होगा। जो लोग बाहर जाने की योजना बना रहे हैं उनकी योजना सफल होगी। पिता का, गुरु का पूरा सहयोग आपको मिलेगा और किसी लंबी दूरी की यात्रा पर जाने के योग बनेंगे। धार्मिक कार्यों की ओर आपकी रुचि होगी, आध्यात्म की ओर झुकाव होगा। इस दौरान आप अच्छा करने का प्रयास करेंगे। नौवें भाव में बैठकर सूर्य की दृष्टि आपके तीसरे भाव पर होगी, जिससे आपके पराक्रम में वृद्धि होगी, आपके साहस में वृद्धि होगी। इस दौरान भाई बहनों का भी भरपूर साथ आपको मिलेगा। इस दौरान आपकी वाणी, आपका संचार कौशल दूसरों को प्रभावित करेगा।
साथ ही आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। तो सूर्य की यह स्थिति आपके लिए काफी सकारात्मक साबित होगी। 18 अगस्त को शुक्रदेव, जो कि वर्तमान में अस्त चल रहे हैं, चंद्र राशि कर्क में है, तो 18 अगस्त को शुक्रदेव अपनी अस्त अवस्था से निकलकर उदय हो जाएंगे, जो कि प्रेम और सुख के कारक ग्रह हैं और आपके अष्टम भाव में सक्रिय अवस्था में है। तो शुक्र का उदय होना प्रेम जीवन में नए रंग भरने का कार्य करेगा। इस दौरान आपको पुरानी चली आ रही समस्याओं से राहत मिलेगी। ज्योतिष में शुक्र ग्रह को भौतिक सुखों का कारक माना गया है, तो ऐसे में भौतिक सुखों में वृद्धि होगी। और शुक्र आपके छठे और ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं और यहां शुक्र विपरीत राजयोग का निर्माण कर रहे हैं। इस दौरान आपका किसी महिला मित्र के साथ वाद विवाद हो सकता है, बहस हो सकती है, तो ऐसे में थोड़ा धैर्य रखें और इस दौरान अपने स्वास्थ्य पर भी ध्यान रखें। लेन देन करते समय सावधानी रखें, किसी को पैसा देने से बचें, अन्यथा पैसा फंसने की संभावनाएं रहेंगी। शुक्र की सीधी दृष्टि आपके दूसरे भाव पर होगी, यानी धन भाव पर, तो ये आपके बैंक बैलेंस में बढ़ोतरी करेंगे। इस दौरान आप लग्जरी लाइफ का आनंद लेंगे। और इस सप्ताह में 18 अगस्त को मंगलदेव सिंह राशि से निकलकर कन्या राशि में गोचर कर जाएंगे। मंगल ग्रह को भूमिपुत्र के रूप में जाना जाता है और सभी ग्रहों में मंगल और सूर्य हमारे शरीर में सभी अग्नि तत्वों को नियंत्रित करते हैं। मंगल पांचवें और बारहवें भाव के स्वामी हैं और यहां मंगल का कन्या राशि में गोचर आपके दसवें भाव में होगा। तो ऐसे में पेशेवर जीवन में कई बड़े बदलाव आपको देखने को मिलेंगे। जैसे कहीं दूर नौकरी में ट्रांसफर आपका हो सकता है, बिजनेस को लेकर कोई यात्राएं करनी पड़ सकती हैं और यह समय छात्रों को बहुत अच्छा साबित होगा। जो लोग नौकरी की तलाश कर रहे हैं उनकी तलाश पूरी होगी, यानी रोजगार के अवसर मिलेंगे। बाहर जाने का भी अवसर आपको मिलेगा। मनचाहा एडमिशन छात्रों के लिए मिल सकता है, किसी प्रोफेशनल कोर्स में दाखिला मिल सकता है। भविष्य के लिए यह समय काफी फायदेमंद साबित होगा। इस दौरान कार्य क्षेत्र में अच्छे लाभ मिलेंगे। और यहां मंगल दसवें भाव से लग्न भाव और चौथे भाव, पांचवें भाव पर दृष्टि डालेंगे। तो ऐसे में पेशेवर जीवन के लिए यह समय काफी अनुकूल होगा। आपके अंदर ऊर्जा का स्तर अच्छा होगा, आत्मविश्वास से भरा हुआ होगा। आप अपने कार्य को पूरा मन लगाकर समय पर पूरा करेंगे, जिनमें आपको अच्छा लाभ प्राप्त होगा। चौथे भाव पर मंगल की दृष्टि के चलते आपको अपने परिवार का, माता का पूरा सहयोग मिलेगा। लेकिन यहां आपको अपने माता-पिता के स्वास्थ्य पर ध्यान रखना होगा। सप्ताह की शुरुआत सावन के सोमवार से होगी, यानी इस दिन अधिक मास की मासिक शिवरात्रि भी होगी, जो कि भगवान शिव का प्रिय दिन है। तो ऐसे में सप्ताह की शुरुआत भगवान शिव के आशीर्वाद से होगी और भगवान शिव अपने भक्तों से बहुत जल्द प्रसन्न होते हैं। तो ऐसे में भगवान शिव की कृपा से आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। और इसी सप्ताह में 16 अगस्त को अधिक मास अमावस्या होगी, यानी मल मास खत्म हो जाएगा और 19 अगस्त को हरियाली तीज होगी। सप्ताह की शुरुआत में 14 अगस्त को सर्वार्थ सिद्धि योग भी होगा और 15 अगस्त को गजकेसरी योग, सर्वार्थ सिद्धि योग तीनों होंगे। और साथ ही 20 अगस्त को यानी सप्ताह के अंत में सर्वार्थ सिद्धि योग और अमृत सिद्धि योग का संगम होगा। तो ऐसे में राज योग बनेगा और मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होगा, धन धान्य में वृद्धि होगी। यानी धनु राशि के लोगों के लिए यह सप्ताह बेहद शुभ होगा। इस सप्ताह में किसी शुभ समाचार की प्राप्ति होगी। इस दौरान कैरियर, कारोबार में मनचाही प्रगति आपको देखने को मिलेगी। इस दौरान समय और ऊर्जा का प्रबंधन सही से करना होगा, क्योंकि यह सप्ताह आपके अंदर पंख लगा सकता है। आपके द्वारा किए गए कार्यों का आपको अनुकूल परिणाम प्राप्त होगा। मित्रों का भी सहयोग मिलेगा। सत्ता, सरकार से अधिक मदद मिलने की उम्मीद रहेगी। और सप्ताह के मध्य में बड़ों के संपर्कों का भी आपको लाभ मिलेगा। किसी बड़ी योजना के साथ जुड़ने का अवसर आपको मिलेगा। कोई कॉन्ट्रैक्ट या कमीशन पर आप काम कर सकते हैं। यानी सप्ताह में आपके वारे के न्यारे हो जाएंगे और सप्ताह शानदार साबित होगा। वैवाहिक जीवन सुखद होगा। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर।